मुझे आप जानते हैं हमारी रियासती हुपूमत दोहजार चीज़ों का बज़ट जाज़ी कर सकी है और हजब सादिक की तरहां बज़ट में बहुत सारे चीज़ों को शामिल किया गया है वाज़ी किये गये हैं और बिल्कुल या तमाम बज़ट का बहुत जाज़ा लिया जाए तो यह बात बिल्कुल वादे हो जाती है कि केसिया सरकार इस बज़ट को अपने वादों के मताबिक ही जो है यह भी एक वादा है बज़ट वादा है और यह बात फिर मुझे दोराने की जुरूट नहीं है कि हमारे केसिया साथ के अब तक के वादे कितने वफा होगे अब उसकी उनके वादों की तफसील बड़ी तबीर है लेकिन मैं मुक्तसर यह कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले हमारे केसिया साथ ने बारा फिससर ताहुदात का वादा किया फिर वादों को जुरूट ने पवादा किया गया और उसके बात उर्दू को सरकारी जबान का दर्जा देने का वादा किया गया टुके सरकारे भुंसी सरकारे लोगह, उसको जाइज व्काम देने का वादा कियाbedRY, जब में, का लिए से आज तर जो तिलंगाना के अवाम के लिए जो रवया सामने आ रहा है और बिल्खुस मैनारेटी और मुसल्मानों के लिए कि ये बिल्कुल लिया तोर पर अपने वादों में नाकाम हो चुके हैं और इन्होंने मुसल्मानों को जाइव उखाम देने का वादा किया जबके हमारे दस हीनों सिटी में एक को भी मुस्लमान वैस चांसला नहीं बना आ गया और पप्लिक सर्विस कमिशन में बनीस सो सेटालिस अर्टालिस के बाद से मुस्लिम नुमानदा हुआ करता था लेकिन एक केसियार ने महासी भी मुस्लिम नुमानदा की खत्म को दिए और सिदम जरीफी ये है कि आज तीन साल से अखलियती कमिशन को खत्म को दिया गया और मेलारती फैनास कार्पोईशन के जरीए मुसलमानों को मुस्सल्द होगा देते जा रहे हैं आप बताने कि हम खेलखा हैं हम यह बज़र जारी करें लानतर तुम्हारे जूट पे अब हम खामिश बजने वाले नहीं है मैं तमाम दर्खास देंदों से यह अपील करता हूं कि 12 फिबर वरी को असम्बले इखलास खत्म होना है हम 13 फिबर वरी पीड के दिन सुबह 11 बजे जितने लोग दखासे मैंनार्टी फैनास कार्परेशन में दाखिल किये हैं वो तमाम कार्परेशन के दफ्तर में दमा होना है हमको घेराओ करना है और फिर मैं बताता हूं कि हमको थोगा दिया गया है एक पैसा बज़र जारी नहीं हुआ और चेर्मेन मैंनार्टी कार्परेशन इंकिया साथ जूट कर रहे हैं यह जूट कर रहे हैं अब हमको बताश करने वाले नहीं है तेरा फिपर मेरी को याद रखिया तीर के दूसमा जारा बज़े फैना कार्परेशन के दफ्तर में आना है और हमको घेराओ हज़ोज हज़ोज नाम पर लिए